कि कोश्चर नमर सेवेंटी देखे बच्चों ये सब भी बहुत अच्छे सवाल है ठीक है ये सब सवाल बहुत अच्छे इंपोर्टेंट होते हैं आप देखे इसमें भी हमारे पास क्या है ना क्वार्टेनरी एमाइन दिया हुआ मतलब चार्ज्ट लिबिंग गुरूप है और चार्ज्ट लिबिंग गुरूप का बच्चों एक ही केस होता है पता होना चाहिए कि उसमें हॉप मैन इलिमिनेशन होता है तो जब भी आपको क्वाटेनरी एमाइन का इलिमिनेशन करना हो तो उसका तरीका क्या होता है बच्चों सबसे पहले आप नाइट्रोजन प्ल तो आपको क्या करना है इसको होप मैन इलिमेशन बोलते हैं तो यहां पे आपको क्या करना सबसे पहले नाइटोजन प्लस को घेर लेना और नाइटोजन प्लस से जितना भी कारवन डायरेक्ट जूरा हुआ रहा रहता बच्छो वो सब अलफा कारवन है हमारा सब क्या है अगर अलफाद इसके बगल में यह बीता है ठीक है और यह वाला बीता है तो यह हमारे पास बीटा कारवन हुआ यह बीता कारवन से हाइडोजन हटाना है जहां पर बनने वाला नीगेटिव चार ज्यादा स्टेबल होना चाहिए और ऐसा हम इसलिए बोल रहे हैं बच्चों क्योंकि यह चार्ज सब्स्टेट है चार्ज सब्स्टेट में यह लिभिंग गुरूप बहुत पूर होता और पूर लिभिंग गुरूप होना की वजह से जहां से हाइडोजन एपस्टेक्ट किया जाता है homosexual के द्वारा या किसी बेस्ट के द्वारा वहां पर पार्शेलि निगेटिफ चार डेवलप होता ट्रांजिसन स्टेट में इसलिए transition state को stabilize होना चाहित इसलिए हम लोग ऐसा बात बोलते हैं कि इस case में आपको पहले alpha कारवन सारा मार कर ले, alpha कारवन किसको बोले बच्चोत nitrogen plus को सिर्फ आप गेरे, nitrogen plus को गेर ले, nitrogen से जो direct carbon जुरा हुआ है उसको आप बोलेंगे alpha कारवन, और alpha कारवन के बगल वाले carbon को बीटा कारवन, जितना alpha देखे, इससे तो इधर जुरा हुआ हुआ है, तो इसका बीटा नहीं होगा, इस alpha का कोई बीटा नहीं, इस alpha का कोई बीटा नहीं, लेकिन इस alpha का तो बीटा है, एक बीटा यहां पर है, एक बीटा यहां पर है, अब इन दोनों बीटा कारवन में स आपको सोचना ही डोजन कहां से हिंटाएं आपको हाइं रीजईन वहां से यहां से यहां पर नगेटिव चार्ज बने तो देखेंगा हम यहां से यहां सोचना है तो हम यहां back 5 जाएं сказать। अगर ही देshirt नेगे ही बनेगा और इस संड इंडर पर बता करें तो इसका मतलब इसका अगर मैं प्रोडक्ट बनाओ इसका प्रोडा कुछ ऐसा बनना चाहिए और आप देखे यह इसने क्या बनाया है इसका ब्रोड़क्ट मेरे समझ से ऐसा ना चाहिए एन और उसके बाद M E 3 और यहां पर आपको double 1 दिखेगा तो यह वाला भी मिथाइल के पास डेवल वो नहीं है यहां देखाँ यही बना दिया प्रोड़क्ट यह होना चाहिए लेकिन यह बनादिया इसलिए इसाही मैच नहीं है आप आ यहाँ पर फिर से यहां पर वही केस है यहा पर भी हमें क्या सोचना होगा इसको अधरा सा आपड़ कर गई सब्छाइब और देख सोनीचे बना देता है यहां पर देख क्या किया है बीवाले में कि यह नाइटरोजन प्लस तो किया चलिए हम भी कर देते हैं यहां पर मिथा चेंज्ब प्लस बिघो जो रहा है यह तो ठीक है यहां पर देखिए क्या जो रहा इथाइल जो रहा हुआ और ये चीज हमें थोरा सा समझना होगा अब देखे फिर हम वापस इसको क्या अगरे नाइटोजन प्लस को पूरा घेड़ लेते हैं अब बता है ये नाइटोजन प्लस से जो भी कारवन जुरा हुआ वो सब अलफा है सवारा अलफा है ये भी अलफा हो गया अब बता है अलफा का बीटा खोजना ते इस अलफा का बीटा ये हो गया इस अलफा का बीटा ये हो गया इस अलफा का कोई बीटा नहीं इस अलफा का बीटा ये हो गया अब गौर से देखें सारे बीटा में से कौन सा बीटा ज्यादा इस्टेवल हो तो बच्चों यह सब तो डिगरी टू डिगरी बीटा पोजिशन है ठीक है तो कहीं ने कहीं हमारा फोकस इस पर जाना चाहिए अब इन दोनों में भी अगर आप देखें तो अब यहां माइनस चार्ज बनाते हैं तो यहां से लग्टन आएगा यहां से लग्टन आएगा इन चल रहा होगा कि यही बीटा है जहां पे बनने वाला माइनस चार्ज एस्टेबल होगा तो इसका मतलब बेस जो है वो इसी बीटा कारवन से हैडोजन लेगा अब सोचिए अगर इस बीटा कारवन से हैडोजन लेगा बेस तो यहां पे बनेगा आपको क्या यहां पे आपक बनना चाहिए बच्चों वो तो CS2 double bond CS2 होना चाहिए यह पूरा सीगमेंट हो गया और यह पूरा आपको मिल जाएगा वहां पर अलग होता हुआ देख लिए ऐसा और यहां पर एक मिथायल था एक मिथायल दे दीजिए फिर यहां पर एक ऐसा ठीक है और यह ऐसा इस तरीके क Proto ப का कजिया थी तरीके का प्रोड़क्त काम को मिलना चाहिए तुरी यह वला बन नहीं आए यह कि तो बहुत टूट चुका है बस इतना ही बहुत रहेगा ते तो कि aby ऐसा तो प्रोड़क्त मिलना चाहिए यहां पर क्या बना रखा ये आप का रहा नाइटोजन प्लस तो इस कारवन को आप अलफा बोलेंगे बिल्कुल बोलेंगे इस कारवन को आप अलफा बोलेंगे बिल्कुल बोलेंगे इस कारवन को आप अलफा बोल देज़े ठीक है सारा कारवन अलफा एक और है ये भी अलफा होगा सारा अलफा कारवन को देखा कीड़े गोर से एक ribs दू अलफा तीन अलफा ठीक है और एक ये चार अलफा चार कारवन ये चार अलफा होगा अब इस सारा कोई बीटा ने, इस अलफा का तो बीटा है, इस अलफा का भी बीटा है, इस अलफा का भी बीटा है, तो बीटा कारण कहा है, यहाँ पे हो गया एक बीटा कारण, ठीक है, एक बीटा यहाँ पे हो गया, एक बीटा यहाँ पे हो गया, अब सारे बीटा कारण को रगब देखे तो इन में से आपको बापस सबसे ज्यादा इस्टेवल बीटा कारवन कौन सा लगने वाला तो यह वाला तो नहीं हो सकता वच्चों क्यों कि यहां से देखिए फिर से इधर से जाएगा इलक्टोन ठीक है तो यह तो यहां से जुरा हुआ है इसकी अगर हम बात करते हैं तो यहां पर देखिए क्या है यहां पर देखिए यहां से तो फिर इधर से भी जुरा हुआ इधर से भी जुरा हुआ फिर इधर से भी आएगा इसमें देखिए क्या हो रहा है यह वाला बीटा कारवन जो है यहां पर जो बनने वाला माइनस होगा वह ज्यादा एस्टेबल हो तो इसलिए यहीं से हम लोग क्या करेंगे इसको एटा कराएंगे यहां से ओपन हो जाएगा समझ रहें तो अब देखिए आपकर नाइट्रोजन यह बच जाएगा यहां पर एक मिधाइल एक मिधाइल फिर यहां से बगल वाला प्रॉर्ण हो जाएगा और आपको यहां डब पाउन दिया यह इस तरह का प्रोजक्शन फॉर्मला क्या बोलते हैं तो अगर आप फिसर में काम करने में मतलब कमफट होते हैं तो फिसर में कर सकते हैं नहीं तो मेरा यह आपका राय रहेगा कि आप हमेशा जब भी आपको इलिमिनेशन लगाना हो सब्स्टीचूशन अर्ली अब्जर्भ हो पाएगा करने को तो यहां भी किया जा सकता लेकिन आपको फील नहीं आएगा जो आपको सोहस प्रोजक्शन देगा तो बच्चों हम इसको यहां पे अभी सोहस प्रोजक्शन में कनवर्ट कर लेते हैं पहले उसके बाद देखते हैं कौन सा स्कीन को देख रहे हैं तो हम लोग से दूर जा रहा हुआ पीछे की तरफ जा रहा हुआ ठीक है और यह डी और सी एस थ्री जो गा यहां वहला वही से बनाते हुए हमारे तरफ आ रहा हुआ ठीक है आप ऐसा सब्सक्राइब करते हैं तो आपको लगना चाहिए कुस पॉइंट पे स्कीन पे दो पॉइंट हमारे तरह पॉइंटेड है तो एक्च्वल में अगर हम इसी को सोहर्स में कनवर्ट करें बच्चो तो सोहर्स में कनवर्ट करने का हमारे पास यह option होगा ऐसे कर देते हैं ठीक है आप सोहर्स में कनवर्ट करना जानते होंगे तो हम बच्चो यहां पे सोहर्स में कुछ इस तरीके से कनवर्ट कर लेते हैं इसको देखिए पीछे वाला जो एच है वो नीचे कर दे रहे हैं ठीक है बापस यह इधर डी जाएगा और इधर हमारा CS3 होगा तो हम यहां पे CS3 से लिघ दिए और यह भाला जो हम प्था बना रहा हुआ हो यहां वाला बना रहे है है इसलिए ऽ्था आप सोचए कि सकignon पर अभाला करते हैं यह एच आप से दूर चला जाएगा और हम देख दो नीचे हो दो झाला और ये H और H जो भचो B-Sip میں खरा होगा, तो B-Sip माले हम खरा कर देते हैं this. ये O-H हो गया, tu ये तो यहां तक अभी आ गया हमारा, फार देखे हैं wa हुआ तो Ž you can do the bad अब देखिए ये H और धे, अब यहां के बाद से हम लोग क्या करते ह machen? इसको हम लोग convert कर लिए हैं ठीक है अब हम लोग का काम क्या यह reaction देखना आप बहुत से देखिए इस reaction को हम लोग बोलते थे अगर आपके पास पिरिडीन यह तर्सरी मतलब हिंडर्ड बेस टाइप कोई भी दे तो यह जो मेकेनिजम होता था वह चेंज हो जाता था बच्छो एसन टू वाले में क्या हो जाता था एसन टू वाले में इसका मतलब हम लोग को इस reaction में करना क्या होता था वे चको हटा कर सी ल करना होता है वे खशकर लेकिन आपको मालूम है करन पर इंवर्जन होता है जहां पर इंवर्जन होगा तो पर देखिए यहां पर आप लोग देस इसको हम ऐसा करते हैं कि इसको या तो आप उपर से घुमा दें या नीचे इस तरफ हम इसको क्या करते हैं बच्छों घुमा देते हैं जैसे इसको अभी रियक्शन नहीं करा रहे हैं त्यान से बस देखते रहे हैं अभी रियक्शन नहीं करा रहे हैं यह हो गया और फिर रख अब देखिए यहोई आपका ऐसा होजाएगा यह चला जाएगा लाइन से और यह इज इधर आ जाएगा लाइन से यह कुछ ऐसा हो गया यहां के लोग गाते हैं अब अगर हम इसके उपर अब SOC l2 करा हैं सेंटू मेकनिजम से तो हमको यह सारा चीज अच्छे से फील होगा आपको मालूम है सेंटू रियक्षन क्या होता है जिदर से आपको लिभिंग गुरूप हटाना एक्चुली यह लिभिंग गुरूप के जैसा ही यहां पे काम करेगा उसके अपोजिट साइड से टैक होगा अब ऐसा सोचे कि आपको यहां पे सील का अटाक अब इधर से करना अब अगर मतलब से जूरेगा तो यहां से पूरा पॉर्षन निकल जाएगा एक्चुली यह पूरा पॉर्षन नहीं निकलेगा यह पहले मेकनिजम तेखेंगे आप अगर याद होगा आपको तो ओएच पहले एस पे अटेक करता है ठीक है उसके बाद फिरी जो सी एल माइनस होगा वह यहां पे टाक करेगा पिछे सी यह सारा ग्रूप निकल जाए दखे जब हम नीचे से टाक करेंगे तो यह जो दोनों लाइन अभी नीचे की तरफ था वो धीरे-दीरे यह लाइन उपर की सबाप चलेगा और आपको जो दिखने वाला है वह हैं फिगर कुछ ऐसा आइसा तो जाएगा यहां यह तो चला और यह चला गया और यह थोरह तर्इसुंत नीचे जो जुका हुआ था अब ये उपर की तरफ मूर जाएगा नीचे जो जुका था इसका अब ये उपर की तरफ होगा इसी को बच्छों बोलते हम लोग इन वर्जन ठीक है पहले जैसा था उसके जस्ट अपोजिट में चला गए चाता जैसा आप समझ सकते हैं तो अब यह हमारा बच्छों फाइनल प्रोड़क्ट यह हुआ है यह हमारा क्या हो गया फाइनल प्रोड़क्ट यह हुआ अब देखिए एक ऊपर एक रियक्शन पर रहा अब हम पहले यहां पर एक को बना लेते हैं यह सी एल है यह सी एच थ्री है यह आपका है फिर यहां पर एच है फिर यहां पर डी है और फिर यहां पर सी अब यहां पर देखिए किसका रियक्शन हो रहा टर्ट बीट अक्साइड किसका वच्छों टर्ट बीट अक्साइड आपको याद करना है कि हॉप मैन elimination दो ही case में होता है hopman elimination दो ही case में होता है एक हमारा base बलकी हो जाए एक हमारा base बलकी हो जाए तब आपको hopman elimination करना पर जाएगा दूसरा हमारे पास charge substrate आ जाए living group poor हो जाए तो यहाँ पर देखे बच्चो living group तुमारा बहुत अच्छा है लेकिन हम जो base यूज कर रहे हैं वो बहुत जादा hindered है third bit oxide है तो third bit oxide के लिए elimination करना बहुत मुस्किल होगा internal hydrogen को हटाना इसलिए यह external hydrogen को हटाएगा तो पहले थम बच्चो elimination करने के लिए alpha position मार कर लेते हैं living group का जो carbon होता है उसको alpha अब alpha के बगल में जितना कारवन हो सब बीटा होगा तो देखिए alpha के बगल में यह भी कारवन है तो अब यह भी कारवन होगा अब सवाल आता है कौन से बीटा कारवन से हम लोग को hydrogen हटाना होगा तो आपको याद रखना है हॉप मैन elimination करना है पे set zip नहीं करना अगर आपको set zip करना होता तब आप यहां से हटाते और यहां से जब हटाते तो ये आपको anti-elimination होता आपको anti-karna पड़ता तो इसलिए हम अभी बच्चों क्या यूज करना है तर्ट बिटोकसाइड यूज कर रहे हैं तो तर्ट बिटोकसाइड में हम लोग external यहां पर यहां तक पहुंचना बहुत मुस्किल होगा इसलिए बल्की बेस बाहर है एक्स्टरनल है उसको खीच लेगा तो इस बीटा पोजिशन से हाइडोजन लेना इसके लिए ज्यादा बेहतर होगा और बच्चों यहां पर यहां पर सही अरेंजमेंट नहीं हो पाएगा तो इसलिए हम लोग यहां इतना कह सकते कि यहां साइडोजन जाएगा यह माइनस बनेगा और यही माइनस क्या होगा बच्चों इस कारवन पर एटेक कर देगा और यहां से लीविंग को हटा देगा तो अब गौर से देखिए इसका प्रोड़क्त्स आपको कैसा बनता हुआ देखेगा अभी यह तेट्राइडल है लेकिन जैसे होगा लीँ गली को सकते हैं लगी मोना चाहीं हमारा अल होना चाहिए था चुकित O eclipse आप यहीं पर आप अल्कोहली क्यों यूज की होते यह सिंपल आरो माइनस यूज की होते तब बच्चों इसका प्रोडक्ट आपको लिखने देता तब क्या करते आंसर हमारा यह है देखिए आप ऐसा option में आपको कहीं भी नजर नहीं आ रहा है इसलिए इसका आंसर क्या हो जाए बच्चों डी हो जाएगा चेक करने के लिए आपको ऐसे करना होगा फिर यह ऐसे रहेगा फिर यह ऐसे रहेगा यह एच और यह इसको देखिए क्या करना होगा मैं यह एच को अब फिर से अपोजिट ले जाना हो इसलिए फिर यहां समलोग इसको घुमा देंगे यह अगर घुमाएंगे तो यह पूरा उपर लेग जाए तो यह डी धर यह स्यस्ट्री पल्टी मार्ट जाएगा तो यह एक तरस से हैच यह पूरा का पूरा डी धरा जाएगा लाइन से और यह पूरा का पूरा आपको क्या जाएगा सी एस थ्री लाइन से धरा जाएगा अब आप इसको इटी माइनस अलकॉली क्वेस से यह हटा सकते हैं अब देखिए यहां माइनस बनेगा और जब यहां माइनस बनेगा यह पर अटाइक करेगा और यह यहां से भाग जाएगा तो देखिए आपको क्या हो रहा है यह जो लाइन आपको दिख रहा था उसमें आप आ गया डबल वोन और जैसे यह डबल वोन आएगा तो यह जो ट्राइडल अभी पार्ट दिख रहा था आपको इस पॉइंट पर वो सिस हो गया क्या होगे बच्छों सी सो गया तो अगर हम लोग सेट जीव करते तो ऐसा बनता और ऐसा भी आप्सन में देखिए दिया हुआ यह वाला प्रोड़क्त तो लगता है क्या कि भी आप्सन होना चाहिए लेकिन यहां पर क्या टॉट भी टॉक्साइड है इसलिए य एक पॉइंट को हमने क्लियर कर दिया है अब इसमें हमको नहीं लग रहा कि आपको कहीं पर डाउट होना चाहिए